RSS राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और पीआईएफ का तुलना ये ज़मीन आसमान का अंतर है। इसलिए Patna SSP को इस तरह की भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए और इसके लिए पूरे देशवासियों से उनको माफ़ी मांगना चाहिए। माफ़ी मांग ले, बात खत्म हो जाएगी।
लेकिन कार्रवाई होनी चाहिए।
बिल्कुल कार्रवाई होनी चाहिए। जो काम है एसएसपी साहब को अपना काम करे।
जी।
इतने दिन से क्यों नहीं पकड़े? जब प्रधानमंत्री जी का आगमन होना शुरू हुआ तब वो पीआईएफ के लोगों को पकड़े।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। Patna SSP ने RSS और पीएफआई को एक साथ जोड़ करके जो बयान दिया, उसके बाद बीजेपी के लोग काफ़ी ज़्यादा नाराज़ नज़र आ रहे हैं। मेरे साथ बीजेपी के सांसद Ashok Yadav हैं। Patna SSP ने जो बयान दिया उसके बाद राजनीति शुरू हो गई है, लेकिन आरजेडी एसएसपी के बयान का समर्थन कर रही है।
देखिए, पटना के एसएसपी को इस तरह का बयान नहीं देना चाहिए।
जी।
RSS राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और पीआईएफ का तुलना ये ज़मीन आसमान का अंतर है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एक राष्ट्रवादी संस्था है और ये देश के लिए, देश में कैसे अनुशासन हो या न कोई जात पात है न कुछ है, सिर्फ देश के लिए राष्ट्रीय संगठन RSS सोचती है।
जी। जी।
और पीआईएफ जो है एक, मुझे लगता है एक धार्मिक संस्था है और कई चैनलों पर इसका न्यूज़ आया था, पहले भी एक न्यूज़ आया था कि जो उस समय इनको विदेशों से भी फंडिंग होता है।
जी।
पटना में भी आपने अभी देखा होगा कि अभी कुछ पटना में गड़बड़ी फैलाने का प्रयास किया गया था। हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी पर भी हमला करने का उनकी योजना थी। उनके घर से झंडा बरामद हुआ है और बहुत, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स भी बरामद हुए हैं।
जी।
तो इसलिए Patna SSP को इस तरह की भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए और इसके लिए पूरे देशवासियों से उनको माफ़ी मांगना चाहिए, क्योंकि ये भारतीय जनता पार्टी के लोग ही नहीं, इस देश के करोड़ों लोग इस बयान से आहत है और उनके चाहते हैं कि पटना के एसएसपी माफ़ी मांगे। और जहां तक आपने राष्ट्रीय जनता दल की बात की है, राष्ट्रीय जनता दल को तो कभी विकास से कोई मतलब रहा नहीं।
जी।
इनको तो चाहिए सिर्फ तुष्टिकरण की राजनीति चाहिए, इनको वोट से मतलब है। हम तो कहेंगे तेजस्वी यादव जी थोड़ा सा एक दिन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के आप शाखा में तो आके देखो। जिस दिन तेजस्वी यादव शाखा में आ जाएगा उस दिन तेजस्वी यादव अनुशासित हो जाएगा और देश के लिए कैसे जिया जाता है तेजस्वी यादव को पता लग जाएगा।
देखिए, आरजेडी तो उस बयान का समर्थन कर रही है और वो भी करे कि RSS है उस तरह के संगठन, लेकिन जेडीयू के लोग भी इसके ऊपर चुप्पी साधे हुए हैं।
देखिए, हम किसी को ऊपर कुछ नहीं कहेंगे।
जी।
हम इतना जानता है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक देश के लिए जीता है, देश के लिए काम करता है, राष्ट्रवादी संगठन है।
जी। जी।
और बाकी जो आरजेडी का लोग जो RSS का विरोध करते हैं, मैंने पहले भी कहा कि उनको RSS के शाखा में आने की आवश्यकता है, यहाँ से प्रशिक्षण लेने की आवश्यकता है।
जी।
जिस दिन वो प्रशिक्षण ले लेंगे वो भी अनुशासित बन जाएंगे और देश के लिए जीना सीख जाएंगे। इसलिए RSS पर जो उंगली उठाता है वो अच्छी बात नहीं है, देश के लिए अच्छी बात है।
जी।
इसका मतलब है कि RSS के बारे में उनको कुछ नहीं पता है, जीरो, कुछ पता ही नहीं है उनको RSS क्या है।
जी। कुछ लोग अब ये कह रहे हैं जीतन राम मांझी की पार्टी और भी कुछ लोग ये कह रहे हैं कि एसएसपी को जबरन घस घसीटा जा रहा है विवादों में।
इसमें विवाद क्या है? उनका बयान है, अखबार में छपा हुआ है।
जी। जी।
एक हम तो देखें कि जनसत्ता पढ़ा नहीं, एक जनसत्ता जनसत्ता अखबार में छपा हुआ है।
जी।
ये घसीटा क्यों जा रहा है? वो तो बोले ही है, ये तुलना उन्होंने किया ही है, पीआईएफ और RSS को तुलना किया ही है। तो इसलिए अच्छी बात नहीं है, उनको तो तुरंत माफ़ी मांगना चाहिए।
आप मुख्य आप मुख्यमंत्री से कुछ मांग कीजिएगा कि एसएसपी के ऊपर कार्रवाई हो, बर्खास्त हो या माफी मांगे सामने आकर के।
देखिए, मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में होगा ही, इतना बवाल हो रहा है, उनके संज्ञान में होगा ही।
जी।
अगर इस तरह का कटाक्ष, इस तरह का बात अगर एसएसपी ने कहा है और सब लोगों ने सुना है, निश्चित रूप से उन पर कार्रवाई होना चाहिए।
जी।
उनसे कारण बताओ, नोटिस पूछना चाहिए, आखिर उन्होंने बयान क्यों दिया। अगर उनके गलती से अगर बयान निकल गया है तो आके सोशल मीडिया के सामने, प्रेस के सामने उनको माफ़ी मांग लेना चाहिए। इसमें कोई बड़ी बात तो नहीं है, माफ़ी मांग ले, बात खत्म हो जाएगी।
लेकिन कार्रवाई होनी चाहिए।
बिल्कुल कार्रवाई होनी चाहिए, नहीं तो ऐसे लोगों पर कार्रवाई नहीं होती है तो कल के संवैधानिक पद पर बैठा हुआ व्यक्ति राजनीति करना शुरू कर देगा।
जी। जी।
जो काम है एसएसपी साहब को अपना काम करे, इतने दिन से क्यों नहीं पकड़े?
जी।
जब प्रधानमंत्री जी का आगमन होना शुरू हुआ तब वो पीआईएफ के लोगों को पकड़े। इतने दिन से वहाँ गड़बड़ी हो रही है, इतने दिनों से वहाँ ट्रेनिंग हो रही है, उनको पकड़ना चाहिए था पहले। इन चीज़ों पर उनको ध्यान देना चाहिए, ना कि उनको राजनीति करना चाहिए, RSS के बारे में कोई कटाक्ष करना चाहिए, कोई टिप्पणी करना चाहिए।
जी। चलिए।
जो उनका काम है, विधि व्यवस्था का काम है, पहले उस विधि व्यवस्था के काम को देखें।
जी। चलिए, शुक्रिया सर, थैंक यू.